हलो दोस्तों स्वागत है आप लोगों का हमारे यूटीव चैनल पर और आज हम लोग बनाने वाले हैं बकरे का भेजा फ्राय इसके लिए किस तरीके से आपको प्रिप्रेशन करनी है और बनाना है और बड़ा स्वाधिश्ट होता है बेजा बनाने के लिए हमें चाहिएगा एक बकरे का फ्रेश बेजा किसी भी मटन शॉप से आप लोग इसको ले सकते हैं जीरावन रेडिमेट मसाला थोड़ा सा सौल्ट और सांत में लेमन इनकी आवेश्कता हम लोगों को पढ़ेगी अब एक फ्राइंग पैन गेस पर गर्म होने के लिए मध्यमाज पर रग दे और उसमें लगबग दो से तीन या जदा से जदा चार टेबल स्पून ऑइल ले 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 और उसे अच्छा सा गर्म होने दे इस गर्म तेल में हम लोग भेजा जो हम लोग लेके आए हैं उसे सीधा सा डाल दे और इसे पकाते हैं इस तरीके से इसको चलाते रहें ताथि ये इस फ्राइंग पैन लें चिपके नहीं, नॉन इस्टिकी फ्राइंग पैन लेंगे तो काफी अच्छा रहेगा, अब इसमें जो सॉल्ट हम लोगों ने लिया था, लगभग एक टेबल स्पून के करीब, वो इसमें हम लोग एड कर देते हैं, ये तब तब पकाते हैं जब तक की ये हलके भूरे रंका नहीं हो जाता है, लिए हलके भूरे रंका ये हो चुका है, और पानी इसका जो भी था, वो सारा खत्म हो चुका अपने आप ही, इस तरीके से अच्छे से भूने हुए भेजा फ्राइ को आप लोग सर्व कर सकते हैं प्याज, मिर्च और लेमन जूस के सांथ में सांथ ही हम लोग पकरे का जो सिरी पाया होता है उसका भी इस्तिमाल कर सकते हैं और ड्रिंक के सांथ आप लोग इसको भी ले सकते हैं यह जो है बेस्ट कॉम्बिनेशन होगा आपके लिए तो ट्राइ करें और इंजोय करें धन्यवाद